हल्क मार्वल के सबसे स्ट्रॉंग केरेक्टरस में से एक है जिसे फिजिकली हरापाना पावर्फुल से पावर्फुल केरेक्टरस के भी बस की बात नहीं है लेकिन आज हम इसी हल्क का बैटल इसी के सबसे पावर्फुल फॉर्म से करने वाले हैं जो की है Immortal हल्क World Breaker हल्क और इस वीडियो आपको सबसे पहले मिलें वैसे इसके लावा अगर आपने अभी तक हमारी व्र वर हलक और इंमोटल हलक कॉमिक एक्स्प्लेनेशन वाली वीडियो नहीं देखी हैं तो अब इस वीडियो को देखने kे बाद हमारे चैनल में जाकर उन सारी वीडियोस को भी चेकाउट कर सकते हैं मैं आपको उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी देंदूँगा तो आईए अब बीना किसी देरी के आज कि इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो वर्ल्ड ब्रेकर हल्क वर्सेज इमोटल हल्क वर्सेज स्पेस पनिशर हल्क के इस बैटल के अंदर हम टोटल दो बैटल को देखेंगे जो की होंगे वर्ल्ड ब्रेकर हल्क वर्सेज इमोटल हल्क और दूसरा वर्ल्ड ब्रेकर हल्क वर्सेज स्पेस पनिशर हल्क तो आईए शुरुआत करते हैं वर्ल्ड ब्रेकर हल्क वर्सेज इमोटल हल्क से तो पहले बात करें Immortal Hulk की तो Immortal Hulk मारवल के में यूनिवर्स से ही बिलॉग करता है और ये सबसे पहले नज़र आया था साल 2018 में आई The Immortal Hulk के Issue 1 के अंदर Civil War 2 की स्टोडी लाइन के अंदर जब होकाई Bruce Banner को मार देता है और वो पहले से भी कई ज़्यादा powerful बन जाता है जिसके बाद वो कहलाता है Immortal Hulk बात करें Immortal Hulk की powers की तो ये Hulk Gamma Radiation को absorb भी कर सकता है और उसके जरिये और powerful बन सकता है Immortal Hulk इतना powerful है कि ये बड़ी ही आसानी से Red Hulk और Sasquatch जैसे strong characters को हरा चुका है साथ ही ये Iron Man के Hulk Buster armor को भी बुरी तरह से तोड़ चुका है और अपने एक ही पंच में Thor का एक दाद भी तोड़ चुका है इनके लावा Immortal Hulk के ओपर Lady Thor के म्योनिर का भी कोई असर नी होता और जब ये Black Panther को पंच मारता है तब उसके पंच का impact इतना जादा होता है कि उसकी वज़ा से Black Panther का Vibranium सूटी पूरा का पूरा ओवरलोड हो जाता है और तो और इसका healing factor भी इतना कमाल का है कि जब Iron Man इस पर laser beam से attack करता है तब उससे पूरी तरह से राख बनने के बाद भी ये खुद को पूरी तरह से ठीक कर लेता है तो यही सारी immortal Hulk की powers है अब इसके बाद आए वर्ल्ड ब्रेकर Hulk की पावर्स की बात करते हैं तो वर्ल्ड ब्रेकर Hulk भी immortal Hulk की तरह ही main marvel universe से पिलोंग करता है जहां पर जब Hulk के गुस्ते की वज़ा से पूरी दुनिया पर खत्रा बढ़ने लगता है तब Illuminati टीम के कुछ members जो की होते हैं Iron Man, Doctor Strange, Mr. Fantastic और Black Bolt ये चारों मिलकर Hulk को एक स्पेस्शिप में बिठा देते हैं और उसे स्पेस में फेक देते हैं लेकिन Hulk वहां से सीधा एक प्लैनेट पर जा गिरता है जिस प्लैनेट का नाम होता है सकार और वहां पहुँचने के बाद वहां का रूलर Red King Hulk को अपना एक Gladiator बना देता है और उससे अपने मज़े के लिए लड़ाईयां लड़वाता है लेकिन फिर Hulk वहां के रूलर Red King को जान से मार देता है और फिर सकार का नया राजा बनता है पर एक दिन अचानक से ही Hulk का वह स्पेशिप ब्लास्ट हो जाता है जिस स्पेशिप से वह वहां पर आया होता है और उस ब्लास्ट की वज़ए से Hulk की वाइफ के साथ-साथ उसके लाख हो लोग मारे जाते हैं हलक इन सबका जिम्हेदार इल्लुमिनाटीज को मानता है और फिर वो उन सबसे बदला लेने के लिए अर्थ पर आता है उस पॉंट अफ टाइम पर हलक सबसे जादा गुस्से में होता है और इसलिए वो कहलाता है वर्ल्ड ब्रेकर हलक अब बात करें वर्ल्ड ब्रेकर हलक की पावर्स की तो वर्ल्ड ब्रेकर हलक की पावर्स है लिमिटलेस स्ट्रेंथ, लिमिटलेस डूरिबलिटी, लिमिटलेस स्टेमिना, स्पीड, सुपर जंप, एंड कामा रेडियेशन एमिशन World Breaker Hulk की powers, पूरी तऱ से अनोर्मल हल्क से इस्मिलर हैं पर फर्क से वितना है कि World Breaker Hulk की इस सारी powers बहुत ज़ादा हाई है यह World Breaker Hulk सकार प्लैनेट के अंदर खौलते वे लावा के अंदर तैर चुगा है और सकार की तूटती हुई टेक्टोनिक प्रेट्स को सिर्फ अपने हाथों से जोड़ जुगा है वर्ल्ड ब्रेकर हल्क इतना जादा स्टॉंग है कि जब आरन मैन अपने सबसे अडवास हल्क बस्टर आर्मर से हल्क का सामना करना आया था तब उसके किसी भी अटैक का वर्ल्ड ब्रेकर हल्क के उपर कोई असर नहीं हुआ था और वर्ल्ड ब्रेकर हल्क ने हल्क बस्टर आर्मर को बहुत बुरी तरह से तोड़ दिया था World Breaker Hulk की durability भी इतनी जादा है कि इसे कोई नुकसान नहीं पुचा सकता World Breaker Hulk को रोकने जब सारे सुपर्योज आये थे तब ना तो साइकलोप्स की लेजर का Hulk के उबर कोई असर हुआ था और ना ही कॉलोसस के 25 का और वुलवरीन अपने एड्मेंटेम क्लॉस के यूज करके भी Hulk की बोड़ी को नहीं काट पाया था और तो और जगरनॉट जिसे Hulk जितना पौरफुल बताया जाता है वो भी Hulk के सामने कुछ भी नहीं कर पाया था लेकिन इनके भी उपर जब Dr. Strange Dr. Strange वर्ड़ ब्रेकर Hulk को रौकने के लिए Demon Powers को यूज करता है तब उनका भी वर्ड़ब्रेकर हलक के उपर कोई असर्ड नि होता और वर्ड़ब्रेकर हलक डॉक डॉक्टौ Commerce हरा देता है और सिर्फ डॉक्टर स्टिंज ही नहीं करते हैं वर्ड लेकर और फोल्ल यह दोनों हम प्लींगार चुके वहरा चुका लेकन इन दोनों में से ज़ादा पॉर्फलल खी तो बिना किसा क्रफल रहुका है और इसके इतना गुत्सा होने की वजह से इसकी पावर्स भी पीक पर होती है, वैसे तो Immortal Hulk ने कई सारे हिरोस को हराया, लेकिन World Breaker Hulk ने Immortal Hulk से भी जादा हिरोस को हराया, जैसे कि World Breaker Hulk, Dr. Strange को Demon Powers के साथ भी हरा चुका है, और Marvel के सबसे Powerful सुपर हिरो सेंटरी को भी बराबरी के टकर दे चुका है, strongest form में आता है और जब ये अपने strongest form में आता है तब वो इतना जादा पाउरफुल बन जाता है कि उसके सिर्फ एक step चलने से ही एक पुरा शेह डिस्टोय हो जाता है और इसलिए ये बात तो clear है कि world breaker ब्रेकर हल्क इमोटल हल्क से भी जादा पाउरफुल है और वो इमोटल हल्क को हरा सकता है तो अब इसके बाद आएए बात करते हैं world breaker हल्क versus space penisher हल्क की तो अब जैसा कि हम world breaker हल्क के बारे में सब कुछ पहले ही जान चुके हैं इसलिए हम सीधा space penisher हल्क की बात करते हैं तो space penisher हल्क सबसे पहले दिखा था साल 2012 में आई space penisher के issue 2 के अंदर इस हल्क की origin की बात करें तो ये हल्क earth 12091 से बिलोंग करता है जहां का Bruce Banner जब Gamma Radiation पर Study कर रहा होता है तब वो एक Gamma Bomb के Contact में आ जाता है जिसकी विज़े से Bruce Banner Mutate होकर Hulk बन जाता है और फिर वो कहलाता है Space Punisher Hulk, Space Punisher Hulk पूरे Marvel Multiverse के अंदर Hulk का सबसे Brutal Version है Marvel का ये Hulk बहुत ही जादा Powerful है और ये Space Punisher Hulk बागी के Hulk से इसलिए भी Different है क्योंकि इसके दो नहीं बलकि चार हाथ है और अपने इन चार हाथों से ये Fantastic Four की पूरी टीम को एक साथ ही मार चुका है और सिर्फ यही नहीं बलकि इनके अलावा ये Deadpool को भी मार चुका है और War to the Watcher जैसे Cosmic Wing को भी मार चुका है तो अब इस Hulk के बारे में सब को जानने के बाद आएए अब World Breaker Hulk और Space Punisher Hulk के Battle की बात करते हैं और जानते हैं कि कौन सा Hulk सबसे Powerful है तो अभी हम जिन दोनों Hulk का Battle comparison कर रहे हैं वो शायद से पूरे Marvel Multiverse के सबसे Powerful Hulk है लेकिन अगर आपको इन दोनों में से भी जादा Powerful Hulk को जानना हो तो मैं आपको बता दूँ कि बिना किसी शक के Space Punisher Hulk सबसे Powerful Hulk है और ऐसा इसी लिए क्योंकि Space Punisher Hulk बहुत जादा Brutal है जो कि बड़े अराम से किसी की भी जान ले सकता है पर वहीं दूसरी तरफ World Breaker Hulk है जिसके बारे में आपने हमारी World War Hulk सीरिस के अंदर देखा ही होगा और वहां में दिखाये गया है कि ये Hulk सादा Brutal नहीं है इनके अलावा जहां World Breaker Hulk सेंटरी से भी नहीं जीत पाया है वहीं पर Space Punisher Hulk ने वार्टू धा वाचर तक को जान से मार दिया है और जिनोंने भी मार्वल वर्टिफ सीरिस देखी है वो सब तो ये जानते ही होंगे कि ये वाचर कितने पाउरफुल होते हैं Space Punisher Hulk ने एक वाचर को तो जान से मारा है लेकिन इनके साथ ही ये एक ही साथ 6 वाचर से भी फाइट कर चुगा है और उन सब को हरा चुगा है और तो और इसका नाम भी Space Punisher Hulk इसलिए पढ़ा है क्योंकि ये Hulk स्पेस में घुमता रहता है और उसी दोरान ये कई और पाउरफुल करेक्टर को भी जान से मार चुगा है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये Space Punisher Hulk आप तक बहुती काम अपियर हुआ है इसलिए अगर इसे और दिखाए गया तो पता नहीं और किस किस की जान ले लेगा तो इसलिए अब इन सारे फेक्टर्स को देखने के बाद हम ये कह सकते हैं कि Space Punisher Hulk World Breaker Hulk और Immortal Hulk दोनों से ही जादा पाउरफुल है और वो इन दोनों को हरा सकता है तो ये हलक के तीन सबसे पाउरफुल फॉर्म्स के बीच एक Battle Comparison वीडियो थी आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं और अगर आपका कोई और रेकमेंडेशन हो तो वो भी जरूर बताएं और जैसा कि मैं वीडियो की स्टार्टिंग में भी बता चुका हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारी World War Hulk Comic Series और Immortal Hulk Comic Series को नहीं देखाएं तो आप अभी कभी दिस्क्रिप्शन के लिंक से या फिर हमारे चैनल में जाकर उन सारी वीडियो को भी देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको और भी कई वीडियो के लिंक मिल जाएंगे जो कि है हलक और अगर आप इंटरस्टीड हो तो इन सारी वीडियो और यही पर एंड करते हैं यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस्से लाइक जरूर करें चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो अभी के भी सबस्क्राइब करें मैं आपसे मिलता हूं एसी किसी और बेतरीन वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई